हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z2 Max Android mobile phone में आप जो है fingerprint lock को आप कैसे डिसेबल कर सकते हैं और ये आप कैसे कर पाएंगे, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर आपको नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको सिक्योरिटी का ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिक्योरिटी के इस ऑप्शन पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको सिक्योरिटी के इस पेज में नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट का ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। फिंगरप्रिंट पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद जो भी आपने screen lock लगा रखा है अपने मोबाइल फ़ोन पे, उसे यहाँ पर आपको एंटर कर देना है, ठीक है। फिर इसके बाद आपको इसे नेक्स्ट कर देना है तो आपका अगला पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फिंगर, फिंगर वन यहाँ पे ऐड हो रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका fingerprint lock पहले से सेट हो रखा है, ठीक है। तो इसे डिसेबल करने के लिए आपको फिंगर वन के सामने ये डिलीट का ऑप्शन है, यानी कि बीन का, इसे सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर ये देखिए छोटा सा पेज आ जाएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है रिमूव ऑल फिंगरप्रिंट्स, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है येस रिमूव कर देना है। येस रिमूव कर देंगे तो यहाँ से आपका fingerprint lock जो है वो डिसेबल हो जाएगा। अब ये सेटिंग जो है कैसे काम करेगी मैं आपको बताता हूँ। डिसेबल करने के बाद पहले आपका मोबाइल फ़ोन जो फिंगरप्रिंट टच करते ही सेंसर पे आपका फ़ोन अनलॉक हो जाता था, अब वो नहीं होगा अनलॉक, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से काम करेगी। अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। तो यहाँ पर आपको जो है सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन नजर आएगा, सर्च सेटिंग, इसे सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको जो है फिंगरप्रिंट यहाँ पर जो है टाइप कर देना है। फिंगरप्रिंट यहाँ पे टाइप कर देंगे तो नीचे की साइड में फिंगरप्रिंट के साथ सिक्योरिटी लिखा हुआ आएगा, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपका ये देख सकते हैं मेरा मोबाइल फ़ोन मुझे जो है इस सेटिंग में शॉर्टकट तरीके से लेकर आ चुका है, ठीक है। और इस ऑप्शन को जो है हाईलाइट कर रहा है, ठीक है। तो ये इसी तरीके से आप भी जो अपने Lava Z2 Max Android mobile phone में आप इस सेटिंग को शॉर्टकट तरीके से ढूंढ सकते हैं और fingerprint lock को आप जो है डिसेबल कर सकते हैं।